नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं tech Unboxing. तो दोस्तों आज हम एक बहुत ही हटके चीज़ की unboxing करने वाले हैं जो है world smallest digital camera. जी हाँ दोस्तों, world smallest digital camera, और ये है उसकी रिटेल पैकेजिंग। और जैसे आप देख सकते हो ऐसी ही पॉली बैग पैकेजिंग में मुझे ये रिसीव हुआ है और काफ़ी छोटा ये camera है। तो मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ इसे चेक करने के लिए। तो ज़्यादा कुछ टाइम वेस्ट किए बिना डायरेक्टली हम इसे अनबॉक्स करते हैं। तो दोस्तों ये है वो मिनी डीवी डिजिटल camera और जैसे आप देख सकते हो ऐसी ही प्लास्टिक रैप में मुझे ये रिसीव हुआ है। तो पहले हम इसे ओपन अप करते हैं। सो गाइस, जैसे ही मैं ओपन अप करता हूँ यहाँ पे हमें देखने मिलता है हमारा ये मिनी डीवी डिजिटल camera. और जैसे आप देख सकते हो काफ़ी छोटा और काफ़ी कॉम्पैक्ट है। आप देख सकते हो मेरे हाथ के कंपैरिजन में ये कितना छोटा है और काफ़ी बढ़िया ये लग रहा है। और यहाँ पे आपको एक व्यू फाइंडर भी मिलता है और इसके तहत आप देख सकते हो कि इसकी जो लेंस है वो कैसे रिकॉर्ड करेगी वगैरह वगैरह। और यहाँ पे आपको ऑन ऑफ का बटन दिया गया है और यहाँ पे आपको एक मोड का बटन दिया गया है। और यहाँ पे आपको साइड में स्ट्रैप टाई करने के लिए एक छोटा सा ये दिया है स्ट्रैप का ये। और इसका जो स्ट्रैप था वो मुझे बैग के अंदर मिला था। सो गाइज़ ये रहा उसका स्ट्रैप जो मुझे सेपरेटली बैग के अंदर दिया गया था। सो इसके तहत आप इसे यहाँ पे टाई कर सकते हो। और यहाँ पे आपको आगे की तरफ मिलता है आपका मेन लेंस जिसके तहत ये रिकॉर्डिंग करेगा। यहाँ पे लिखा है mini D V twelve eighty into nine sixty pixel, मतलब ये लगभग सेवन ट्वेंटी पी का रिकॉर्डिंग करेगा। और ये है फाइव मेगा पिक्सल का camera. और यहाँ पे साइड में आपको देखने मिलता है मेमोरी कार्ड का कंपार्टमेंट जिसके तहत आप इसके अंदर मेमोरी कार्ड इंसर्ट कर सकते हो। और गाइज़ इसके अंदर आप लगभग थर्टी टू जी बी का भी मेमोरी कार्ड इंसर्ट कर सकते हो। गाइज़ आगे की तरफ यहाँ पे आपको छोटा सा होल दिखाई देगा जो है इसका माइक्रोफोन। और यहाँ पे भी आपको एक छोटा सा होल दिखाई देगा। तो यहाँ पे कोई एक जो होल है वो है इसका माइक्रोफोन। और गाइस साइड में यहाँ पे आपको देखने मिलता है उसका यूएसबी पोर्ट जो है पुराना माइक्रो यूएसबी पोर्ट। सो इसे माइक्रो नहीं बोल सकते, ट्रेडिशनल एक यूएसबी पोर्ट आता है उसका, और ज़्यादा इसके ऊपर कुछ भी नहीं है। तो इसे हम रखते हैं साइड में और देखते हैं यहाँ पे यूएसबी केबल की तरफ। तो यहाँ पे जो यूएसबी केबल मिला है वो है नॉर्मल यूएसबी टू, जो ट्रेडिशनल माइक्रो यूएसबी केबल्स रहते थे वैसा ही केबल मिलता है जिसके तहत आप इसे चार्ज या फिर इसका डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हो। और यहाँ पे आपको देखने मिलता है बहुत बड़ा सा यूज़र मैनुअल जो आपको मिलता है चाइनीज़ में और इंग्लिश में, दोनों लैंग्वेज में यहाँ पे आपको देखने मिलता है। सो गाइज़ इसे भी हम रखते हैं साइड में। सो गाइज़ ये सारी चीज़ें हमें बॉक्स के अंदर देखने मिलती है। तो अभी हम करते हैं इसे पावर ऑन और देखते हैं कैसा ये वर्क करता है। सो गाइज़ काफ़ी छोटा और कॉम्पैक्ट camera है और काफ़ी ग्लॉसी फिनिश इसको दिया गया है। तो यहाँ पे ये पावर ऑन ऑफ का बटन है, तो यहाँ पे मैं इसे पावर ऑन करता हूँ। सो गाइस जैसे हम इसे पावर ऑन करते हैं यहाँ पे आपको एक ब्लू कलर की एलईडी इंडिकेट होती है जिसके तहत आपको पता चलता है ये पावर ऑन हो चुका है। और यहाँ पे मोड्स दिए गए हैं। सो जैसे मैंने यूज़र मैनुअल में देखा, अभी जस्ट मैंने थोड़े टाइम के लिए इसे रेफ़र किया तो इसमें लिखा था कि जैसे आप इसे प्रेस करके रखोगे तो ये वीडियो मोड में चला जाएगा। सो गाइस यहाँ पे हम इसे प्रेस करके रखते हैं।
सो गाइस शायद इसकी बैटरी जो है लो हो चुकी है, तो अभी हम लगाते हैं इसे चार्जिंग के ऊपर और फिर इसको थोड़ी टाइम के बाद वापस हम पावर ऑन करते हैं। सो गाइस यहाँ पे जो इसकी यूएसबी है मैं उसे अनटाई करता हूँ और यहाँ पे इसे मैं प्लग इन करता हूँ। और जैसे आप देख सकते हो ये जो पोर्ट है आपको इसके अंदर इंसर्ट करना है और तभी जाके आप इसे चार्जिंग पे लगा सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे आपको एक ब्लू कलर की एलईडी इंडिकेट कर रही होगी, जिसका मतलब है ये चार्जिंग पे लग चुका है। सो गाइज़ यहाँ पे रेड कलर की इंडिकेट आ रही है जो फ्लैश हो रही है। सो यूज़र मैनुअल में मैंने पढ़ा था जब ये फ्लैश होती है इसका मतलब ये चार्जिंग पे लग चुका है, और जब ये फ्लैशिंग होना बंद होता है उसका मतलब ये इसका चार्जिंग फुल हो चुका है। तो अभी हम इसे 10-15 मिनट के लिए चार्जिंग पे लगा के छोड़ देते हैं। सो गाइज़ यहाँ पे मैंने 10 से 15 मिनट के लिए इसे चार्जिंग पे लगाया था और अभी हम इसे चार्जिंग से रिमूव करते हैं कुछ इस तरह, और यहाँ पे हम पावर बटन ऑन करते हैं इसका। सो गाइज़ जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे ये पावर ऑन हो चुका है और अभी हमें इसके अंदर मेमोरी कार्ड इंसर्ट करना है। तो मैं मेमोरी कार्ड इसमें इंसर्ट करता हूँ। सो गाइज़ जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे मेरे पास है सैनडिस्क का ये मेमोरी कार्ड एट जी बी का, और अभी हम इसमें इंसर्ट करते हैं ये मेमोरी कार्ड। सो गाइज़ यहाँ पे मैंने मेमोरी कार्ड इंसर्ट कर दिया है और वापस हम इसे पावर ऑन करते हैं। सो गाइज़ जैसे ही मैं मेमोरी कार्ड इंसर्ट करता हूँ, पावर ऑन होने के बाद इसमें जो है रेड कलर की एलईडी इंडिकेट करती है। सो गाइज़ अभी हम ट्राई करते हैं, देखते हैं इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग कैसी आती है, क्या है इसकी वीडियो क्वालिटी और कैसा इसका रेजोल्यूशन है। तो चलिए देखते हैं।
सो गाइस ये है एक छोटा सा सैंपल वीडियो टेस्ट जिसके तहत हम देखने वाले हैं कि कैसी है इसकी वीडियो क्वालिटी और कैसा है इसका रेजोल्यूशन। सो मेरे हिसाब से तो ये 1280 इंटू नाइन सिक्सटी पिक्सल्स का है और इसके मैनुअल में ऐसा मेंशन किया था कि ये 720p का रिकॉर्डिंग कर सकता है। आई होप कि ये 720p का रिकॉर्डिंग करे। सो बाद में इसको शूट करने के बाद हम देखेंगे कि कैसी इसकी वीडियो क्वालिटी है और इसको शूट करने के बाद मैं भी खुद देखने वाला हूँ कि कैसी इसकी वीडियो क्वालिटी है और क्या ये अपनी प्राइस को या रेजोल्यूशन को जस्टिफाई करता है। सो डायरेक्टली हम देखते हैं इसका वीडियो रेजोल्यूशन।
सो गाइस जैसे आपने देखा इसका unboxing और इसकी वीडियो क्वालिटी काफ़ी अच्छा ये camera है। थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ की प्राइस रेंज में बहुत ही बढ़िया ये camera है। मतलब जितना प्राइस आप पे कर रहे हो उसके मुकाबले काफ़ी बढ़िया ये camera है। आप इसे किचन के तौर पे भी यूज़ कर सकते हो क्योंकि लोगों को लगेगा ये रियल camera नहीं है और आप उसके तहत रिकॉर्डिंग कर सकते हो। सो आप इसे spy camera के तौर पे भी यूज़ कर सकते हो और आप देख सकते हो कितना बढ़िया है। यहाँ पे आपको एक व्यू फाइंडर भी मिलता है, मतलब एक इफेक्ट आता है कि एक, अ, डिजिटल camera है। इसके अंदर जो मेमोरी कार्ड बैठता है वो भी थर्टी टू जी बी तक का मेमोरी कार्ड इसके अंदर सपोर्टेड है।
और काफ़ी हद तक अच्छी इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग क्वालिटी है। सो गाइज़ मैंने इसे बाई किया था थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ की प्राइस रेंज में बैंगुड डॉट कॉम से और ये अली एक्सप्रेस डॉट कॉम पर भी वही सेम प्राइस पे अवेलेबल है। सो गाइज़ अगर किसी को ये camera बाय करना है तो उसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पे जाके आप इसे खरीद सकते हो। तो दोस्तों अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी ही tech रिलेटेड Unboxing के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। और दोस्तों और एक इंपॉर्टेंट बात, प्लीज़ मेरा Facebook पेज और Instagram पेज भी लाइक कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।